अगर प्रधानमंत्री Narendra Modi इतना निकम्मा प्रधानमंत्री नहीं होते, अगर वो दो करोड़ रोजगार हर साल देने में सामर्थ्य होते, तो मुझे लगता है कि वो लड़का बेरोजगार न होता।
हाँ। हाँ। लेकिन हाँ।
मोदी जी कंधे पे हमारे थोड़ा भार दीजिए, कंधे पे हमारे थोड़ा भार दीजिए, बेरोजगार बानी साहब रोजगार दीजिए।
हाँ। लेकिन मोदी
देखिए, अमन छीन लेंगे और चमन छीन लेंगे, जिसने भी संविधान बदलने की बात की उनकी अर्थी से उनका कफन छीन लेंगे।
हाँ। तो दिक्कत क्या है हिंदू राष्ट्र से?
तो का कोई अपमान होता है भाई, जो Andhbhakt होगा उसका अपमान हो जाएगा, मुझे घंटा फर्क नहीं पड़ता उससे।
हाँ। हाँ।
अंधभक्तों का अपमान हो रहा है, मुझे घंटा फर्क नहीं पड़ता।
तो किसी को भूखा नहीं आप बोले नहीं आप बोले।
बोल लीजिए, आपको बोलने का शौक है, आपको बोलने का शौक है मोदी जी, आपसे हाथ जोड़कर मेरी प्रार्थना है कि इनको पत्रकार आपने बनाया ठीक है, लेकिन इनको कम से कम बीजेपी का वरिष्ठ प्रवक्ता भी बना दीजिए, बहुत बढ़िया चापलूसी करती है।
नहीं आप बोले।
इंडिया अलायंस की जो मीटिंग है, कौन कह रहा था टूट गया? जो पत्रकार है, जो भारतीय जनता पार्टी की प्रयोगशाला से आप लोगों के पास तस्वीर आती है, उसी से बताते हो कि इंडिया अलायंस टूट गया, फलाने नाराज चल रहे हैं, ढिमकाने नाराज चल रहे हैं।
हाँ। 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 हाँ।
अंदर देखिए, अखिलेश अखिलेश जी हमसे कभी नाराज़ नहीं थे, नीतीश जी भी हमसे नाराज़ नहीं थे, वो आप लोग दिखाते हैं।
अखिलेश चल रहे थे ना, अखिलेश यादव नाराज़ चल रहे थे, नीतीश कुमार नाराज़ चल रहे थे। हाँ।
अंदर क्या है, अंदर की बात अंदर ही रहती है, हम जग जाहिर नहीं करते हैं।
हाँ।
आप
हाँ, अखिलेश यादव नाराज़ चल रहे थे, कितना देखा नहीं आपने एमपी में?
नहीं, अखिलेश अखिलेश यादव जी नाराज़ नहीं हमसे, कल मीटिंग में वो लोग भी रहेंगे।
हाँ।
मैडम
क्या लग रहा है मीटिंग में कौन कौन बड़े नेता आ जाएँगे कल इंडिया गठबंधन?
मैडम जितने इंडिया अलायंस में जितने नेता हैं, जितने दल हैं, सबके सब आएंगे और प्रचंड बहुमत से हम लोग चौबीस में सरकार बनाने जा रहे हैं।
हाँ। कैसी बात कर रहे हैं?
मैडम सुनिए, बोल लीजिए, आपको बोलने का शौक है, आपको बोलने का शौक है मोदी जी, आपसे हाथ जोड़कर मेरी प्रार्थना है कि इनको पत्रकार आपने बनाया ठीक है, लेकिन इनको कम से कम बीजेपी का वरिष्ठ प्रवक्ता भी बना दीजिए, बहुत बढ़िया चापलूसी करती है।
आ, हाँ। नहीं आप बोले, नहीं आप बोले, नहीं आप बोले अब।
नहीं, वही मैं बोल रहा हूँ कि मैडम 24 में हम लोग ऐसी रणनीति 24 के लिए बनाई जाएगी कि भारतीय जनता पार्टी को किन किन मुद्दों से हराना है, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी वास्तविक मुद्दों से हटती जा रही है।
हाँ। हाँ।
महंगाई, बेरोजगारी, भूखमरी जो वास्तविक मुद्दा देश का है, उससे भारतीय जनता पार्टी दरकिनार होती जा रही है।
हाँ। हाँ।
भारतीय जनता पार्टी को अगर हटाना है तो इंडिया अलायंस को बहुत मजबूती से लड़ना पड़ेगा।
हाँ।
लेकिन
मोदी की गारंटी पर सब फीके हैं।
देखिए, मोदी जी की गारंटी जब आप लोग कहते हो तो मुझे फिर यशोदा बहन का ही मैं नाम लूंगा। यशोदा बहन अगर मोदी की बातों की गारंटी ले लें तो अनुराग ओझा भी मोदी की गारंटी पे विश्वास करने लगेगा।
हाँ। हाँ।
प्रधानमंत्री Narendra Modi जी भी अब Congress की विचारधारा पर चलने लगे हैं।
हाँ।
आप बताइए, कर्नाटक पे जो उन्होंने गारंटी दी थी, प्रधानमंत्री जी राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ में देने लगे।
हाँ।
तो कहीं ना कहीं मेरी जो विचारधारा है, हम लोगों का जो गठबंधन, जो हम लोगों का पकड़ है ना, उसी रास्ते से प्रधानमंत्री
हम्म।
लेकिन मोदी जी की गारंटी को ज़्यादा लोग पसंद कर रहे हैं ना, भरोसा कर रहे हैं।
मोदी जी की तो ये भी मैडम गारंटी थी कि दो करोड़ रोजगार देंगे।
हाँ, दिए ना रोजगार।
मोदी कितना मिल गया?
अब दो करोड़ सत्तर हजार युवाओं को तो रोजगार दिया, रोजगार मेले तो लगाए।
नहीं, दो कर... नहीं मैडम, आप आपके हिसाब से अगर देखा जाए तो दस साल में बीस करोड़ रोजगार होते हैं।
हाँ।
सबके खाते में पंद्रह पंद्रह लाख आएंगे भाइयों बहनों मित्रों।
हाँ।
आप बता दीजिए कितना पैसा आ गया?
वो तो जुमला था ना, कह तो दिया था अमित शाह जी ने।
तो जुमलेबाजों को हमें नहीं चाहिए।
हाँ।
भाइयों बहनों मित्रों, एक बार हमारी सरकार आएगी, सौ सौ स्मार्ट सिटी बनाएंगे।
हाँ। हाँ, तो बना दी ना।
मैडम कितना स्मार्ट सिटी बनाए? पांच स्मार्ट सिटी गिनवा दीजिए।
बरेली है, बनारस है,
मोदी जी आएंगे तो सबको पक्का मकान देंगे।
दिए ना।
किसको मकान दे दिए जी? अरे मैडम, हम भी आपको गांव में ले आइए, महसूस कराएं जिंदगी की, तो आपको ले चलूंगा गरीबों की गली तक आपको।
गांव में जाए तभी तो पता लगेगा। हाँ।
मैडम गरीबों की गली तक हमारे साथ चलिए ना। आप लोग कहाँ जाती हैं? बीजेपी का कार्यालय जाता है।
हम जाते हैं, हम जाते हैं, गरीब मोदी मोदी कर रहे हैं।
अरे हमको मालूम है आपकी हकीकत, हमको मालूम है जन्नत की हकीकत, लेकिन दिल बहलाने का ख्याल अच्छा है।
हाँ।
आप जाती हैं उतना हमको भी मालूम है, जनता को भी मालूम।
हाँ, जनता कह रही है पा, फिर पांच साल तक अनाज मिलेगा, मोदी जी ही आएंगे।
देखिए मैडम, प्रधानमंत्री Narendra Modi ने कहा कि अगले पाँच साल तक अनाज मिलेगा।
हाँ।
मतलब साफ है, ना महंगाई कम की जाएगी, ना बेरोजगारी कम की जाएगी, ना ही रोजगार दिया जाएगा, ना ही किसानों की आय दुगनी की जाएगी, सिर्फ और सिर्फ आपको राशन दिया जाएगा।
हाँ। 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 हाँ।
मैडम आपको भी पता होगा कि एक, जब एक चौकीदार होता है वो कुत्ता क्यों पालता है?
हाँ। हाँ।
कुत्ता इसलिए पालता है कि रात भर सोता रहे और कुत्ता रात भर भौंकता रहे।
हाँ।
ठीक उसी प्रकार Andhbhakt हैं, Andhbhakt हैं जो मोदी जी के छप्पनों काम गिनवाने।
तो कुत्ता किसे कह रहे हैं आप? हाँ। अंधभक्तों का अपमान कर रहे हैं आप कुत्ता कह के।
नहीं, अंधभक्तों, अंधभक्तों का कोई अपमान होता है भाई?
हाँ।
जो Andhbhakt होगा उसका अपमान हो जाएगा, मुझे घंटा फर्क नहीं पड़ता है उससे।
हाँ।
अंधभक्तों का अपमान हो रहा है, मुझे घंटा फर्क नहीं।
तो किसी को भूखा नहीं सोने दे रहे मोदी जी, गर्व होना चाहिए ऐसे प्रधानमंत्री पर।
देखिए, अगर आप बताइए कि चौहत्तर परसेंट लोग यहाँ पे हैं जो पौष्टिक भोजन नहीं कर पाते हैं, शायद उसमें आप भी आती होंगी मैडम।
हाँ। हाँ।
चौहत्तर परसेंट लोग ऐसे हैं और प्रधानमंत्री Narendra Modi अमेरिका का, नेपाल का, भूटान का, पता नहीं कहाँ कहाँ का मशरूम खाते हैं।
हाँ। हाँ।
अब बताइए जिस देश का
खाने पे पर्सनल कमेंट क्यों कर रहे हैं आप? पर्सनल है वो तो उनका।
देखिए प्रधानमंत्री Narendra Modi मेरे लिए अगर प्रधानमंत्री हैं तो मेरे लिए तो पर्सनल है, आपके प्रधानमंत्री हैं आपके लिए पर्सनल है।
हाँ।
तो भूखे
आप
तो भूखे रहे क्या?
रहे क्या? खाना भी नहीं।
नहीं भूखे नहीं रहे, जब वो कहते हैं कि मैं गरीब का बच्चा हूं तो मुझे उनके गरीबी पर संदेह होता है कि ऐसा कौन सा गरीब है जो हजारों रुपए का मशरूम खाता हो भाई।
हाँ। चाय बेच कर आए हैं, देखा नहीं आपने?
देखिए एक चीज़ मैं आपको बता दूं कि प्रधानमंत्री Narendra Modi का दिमाग उमाग मुझे लगता है कि उड़ गया है, उनका जो फ्यूज है उड़ गया है।
हम्म।
बताते हैं कि एक थाली लो, हैं, उसको नाले पे रखो, उसमें छेद लगा के पाइप लगा दो और उसी से जो गैस निकलती है उससे चाय बनाया जाता है।
हाँ हाँ। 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 हाँ।
अब प्रधान, हाँ टेक्नोलॉजी वही मैं बता रहा हूँ
टेक्नोलॉजी
हाँ।
कि प्रधानमंत्री Narendra Modi पता नहीं कौन से यूनिवर्सिटी से पढ़े थे कि उनको गैस से चाय।
हाँ।
मैं सोच रहा हूँ मेरे घर पे जब सिलेंडर खत्म हो जाता तो मैं सोचता हूँ कि मैं ज़रूर एक स्टील का बर्तन लेके सोचूं उसमें।
ट्राई किया आपने कभी ऐसे?
अरे मैडम ट्राई, मैंने मोदी जी का बताया हो ताली और थाली से ट्राई किया, कोरोना नहीं गया, तो नाली से गैस निकलेगा।
हाँ। हाँ। क्या पता, ट्राई करना चाहिए ना आपको।
<laughs> मैडम आपने किया नहीं किया तो फिर हमसे क्यों करो? मैं मोदी जी के कहने पर नहीं चलता हूँ, मैं एक देश का जागरूक युवा हूँ और मैं शिक्षा, महंगाई, बेरोजगारी पर सवाल पूछता हूँ, ऐसे पागलपंथी में नहीं पड़ता।
लेकिन क्या लग रहा है? हाँ। लेकिन क्या लग
क्या है उससे मतलब नहीं है, लेकिन भारतीय जनता पार्टी को कभी नहीं लगना चाहिए कि हम लोग मजबूत नहीं हैं।
हाँ।
देखो मैडम, कीचड़ से कीचड़ को साफ नहीं किया जाता है, आपको भी पता है।
हाँ। कमल तो कीचड़ में खिलता है ना।
मैं जो बता रहा हूँ आप, कीचड़ से कीचड़ को साफ नहीं किया जाता है।
हाँ।
अब भाजपा को हराने के लिए हम लोग भाजपाई हो जाएं वो ठीक नहीं है।
हाँ। हाँ।
हम लोग गांधीवादी विचारधारा के, अम्बेडकरवादी विचारधारा के, इंदिरावादी विचारधारा के, राहुलवादी विचारधारा के और राजीववादी विचारधारा पर चलने वाले हैं और भारतीय जनता पार्टी का सुपड़ा इसी से हम लोग साफ कर देंगे।
हाँ। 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 राम मंदिर जा रहे हैं आप?
मैडम देखिए, राम मंदिर एक आस्था का विषय है, मैं राम मंदिर जाऊंगा, मैं गुरु, मैं आपको बता रहा हूँ कि एक समय होता था कि जब नेता विधायक लोग भगवान का स्वागत करता था, लेकिन भगवान को भी क्रेन में लटका के आपने देखा होगा कि स्वागत करवा रहे हैं।
आशीर्वाद देने आ गए? हाँ। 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 हाँ।
मतलब धर्म का जो धंधा है भारतीय जनता पार्टी अंधा होके कर रही है।
हाँ। हाँ।
अफसोस इस बात का नहीं है कि धर्म का धंधा हो रहा है, अफसोस तो इस बात का है कि पढ़ा लिखा भी अंधा हो रहा है।
हाँ। हाँ। हाँ।
उस पर लोग कह रहे हैं जय श्री राम, जय श्री राम। अब बताइए मैडम, देखिए हन-, हनुमान जी सिर्फ राम को माला पहनाते हैं, अपराधियों को माला पहनाने का काम नहीं करते हैं।
और क्या, अब हनुमान जी आए माला पहनाने, कितनी गर्व की बात है। हाँ। हाँ। तो मोहन यादव भी तो भगवान की तरह ही है।
देखिए भगवान की तरह तो पूरी भारतीय जनता पार्टी को आप लोग कहते हैं, राम के किरदार पे चलना चाहिए।
हाँ।
राम के अगर साथ हैं तो आते ही क्या कहता मीट उट की दुकानें उकाने के लिए भी बोल दिया।
हाँ। हाँ।
अब बताइए कि राम के राज्य में, राम राज्य की अगर बात की जाए तो मध्य प्रदेश में सबसे ज़्यादा शोषित महिलाएं हैं।
हाँ। अब मोदी जी की तुलना विष्णु जी से होती है और आप कह रहे हैं कि भगवान
<laughs> देखिए वो किसी से भी तुलना कर दें, जो वास्तविक है, जो सच्चाई है, वो दुनिया को जग जाहिर है।
हाँ। अब मोदी जी की तुलना गांधी जी से हो रही है, आपको नहीं लगता सही हो रही है?
<laughs> मन में राम बगल में छुरी, अगर उनका गा...
हाँ।
ने बोल कहा ना,
उपराष्ट्रपति को भाई मैं नहीं मानता हूँ अब, क्योंकि उपराष्ट्रपति का एक पद होता है और उपराष्ट्रपति भी प्रधानमंत्री के आगे गिड़गिड़ाने लगे तो उपराष्ट्रपति उपराष्ट्रपति नहीं।
हाँ। हाँ।
चरण मैं बता तो रहा हूँ कि चरण चंबुकम इतना भी ठीक
तारीफ कर रहे थे,
हाँ।
नहीं होते कि एक आप बड़े पद पर होते हुए और चरण चंबुकम करें, ये गलत बात है।
हाँ। तो गलत क्या है इसमें? मोदी जी की तारीफ ही तो कर रहे थे।
तो मैडम जैसे आप लोग मोदी जी की तारीफ करते हैं उस हिसाब से करते तो थोड़ा ठीक भी रहता है।
हाँ।
अब आप बड़का पद पे होते हुए नमस्कार नमस्कार कर रहे हैं, ये गलत है।
हाँ। लेकिन अब देखिए ना, बागेश्वर बाबा दिल्ली आ गए हैं, हिंदू राष्ट्र की कल्पना कर रहे हैं।
देखिए देखिए हिंदू राष्ट्र बनना इस देश के लिए दुर्भाग्य होगा और संविधान इस बात की इजाज़त कभी नहीं देगा कि इस देश को हिंदू राष्ट्र बनाया जाए।
हाँ। हाँ। हम्म।
ये देश संविधान राष्ट्र था, संविधान राष्ट्र है और संविधान राष्ट्र।
संविधान बदल देंगे बोल रहे ना।
संविधान बदल देंगे बोल रहे हैं।
देखिए अमन छीन लेंगे और चमन छीन लेंगे, जिसने भी संविधान बदलने की बात की उनकी अर्थी से उनका कफन छीन लेंगे।
हाँ। तो दिक्कत क्या है हिंदू से? आप भी तो हिंदू हैं ना एक।
देखिए मैं सनातनी हिंदू हूँ और मैं एक ब्राह्मण भी हूँ, मैं बिल्कुल कहता हूँ कि अगर संविधान इजाज़त देता है तो आप हिंदू राष्ट्र बनाइए, मुझे दिक्कत नहीं है।
हाँ। सनातनियों को तो आगे बढ़ा रहे ना, अगर आपको आगे बढ़ाएंगे तो दिक्कत क्या है? अच्छी बात है ना।
देखिए मैडम, मैं एक सनातनी हिंदू, जागा हुआ हिंदू हूँ, मैं सोया हुआ हिंदू नहीं हूँ।
हाँ।
और जिस दिन हिंदू जाग गया उस दिन भारतीय जनता पार्टी का भी, जैसे हिंदू सोया हुआ था तो डीजल पेट्रोल अभी कितने में दे रहा है, सौ रुपया पार किया है।
हाँ। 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 हम्म।
और हिंदू जिस दिन जागा था तब सत्तर और पचहत्तर रुपये में डीजल पेट्रोल था।
हाँ।
हिंदू जागेगा और जरूर जागेगा और चौबीस में भारतीय जनता पार्टी का सोपड़ा सामने।
कह रहे हैं महंगाई है कहाँ देश में?
महंगाई नहीं है।
कहाँ है महंगाई?
अब बताइए भैया कि अट्ठारह रुपये और पंद्रह रुपये किलो वाला आटा आज तीस और पैंतीस रुपये में बिक रहा है, महंगाई नहीं है?
हाँ। हाँ।
जनता कहाँ है सड़कों पे?
नहीं, जनता सड़क पे है लेकिन दिखाता कोई नहीं है। दिखा मैडम, मीडिया का काम होता है दिखाया जाए, मीडिया छिपाती है।
कहाँ है सड़कों पे? हाँ। हाँ।
जो डलहौजी ना कर पाए वही काम कर देंगे, कमीशन दे दो।
मीडिया पल पल की खबर दिखाती, कुछ छुपाती नहीं है, आप गलत आरोप लगा रहे हैं।
हाँ हाँ, लश्कर भी तुम्हारा है, सरदार भी तुम्हारा है, तुम झूठ को सच लिख दो, अखबार भी तुम्हारा है।
हाँ।
मैडम आप लोग मोदी जी अगर झूठ बोलते हैं तो उसे आप सच लिख देते हो, सच बोलते हैं तो झूठ लिख देते हो।
हाँ। हम्म।
ये लोग आप लोगों का काम है। नरेंद्र जुमला मोदी, प्रधानमंत्री Narendra Modi का नया नाम है।
पार्लियामेंट
पार्लियामेंट में जिस तरीके से हमला हुआ, क्या लग रहा है आपको?
मैडम देखिए, ये जैसा के पापा से आप सवाल पूछिए कि आप गृह मंत्री हैं और आपके जो लोग वहाँ पे हैं उनकी चूक इतनी बड़ी कैसे हुई, आपके प्रताप
हाँ।
नहीं, सपोर्ट तो आप लोग कर रहे हो ना कि बेरोजगारी की वजह से चले गए।
सिन्हा ने लाइसेंस कैसे, बिल्कुल बेरोजगारी की वजह
हाँ।
हाँ, तो सपोर्ट कैसे कर सकते हो आप
से ही है। हम लोग बिल्कुल कह रहे हैं, हम लोग आखिर मैडम हम लोग आखिरी सांस तक कहते रहेंगे कि बेरोजगारी के चलते ही ये सब हुआ है।
लेकिन तरीका तो गलत है ना ये।
अगर प्रधानमंत्री Narendra Modi इतना निकम्मा प्रधानमंत्री नहीं होते, अगर वो दो करोड़ रोजगार हर साल देने में सामर्थ्य होते तो मुझे लगता है कि वो लड़का बेरोजगार ना होता।
हाँ। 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 लेकिन मो- हाँ।
मोदी जी कंधे पे हमारे थोड़ा भार दीजिए, कंधे पे हमारे थोड़ा भार दीजिए, बेरोजगार बानी साहब रोजगार दीजिए।
हाँ। लेकिन मोदी जी ने कहा था सबसे सुरक्षित पार्लियामेंट है।
मैडम अब बताइए कि मोदी जी की बनाई
तो करोड़ में
हाँ।
संसद भवन जब सुरक्षित ना हो तब मोदी जी का नया भारत कैसे सुरक्षित होगा, उसके आम लोग कैसे?
हाँ। हाँ। सात सौ करोड़ में बना था।
अब वो सात पैसों का नहीं बचा है।
हाँ।
अब मैं कह रहा हूँ कि जितने भी लोग हैं ना पुराने में ही चले जाएं, क्योंकि जो बनाया था ना पूर्वजों ने उसी में आप लोग सुरक्षित हैं।
हाँ।
नए में न प्रधानमंत्री Narendra Modi सुरक्षित हैं, न देश सुरक्षित है और न देश के सांसद सुरक्षित हैं।
हाँ। क्या लग रहा है सुरक्षा में इतनी बड़ी चूक हुई कैसे?
वो जैसा कि पापा उत्तर दे पाएंगे इसका।
हाँ, क्योंकि जब पार्लियामेंट जाते हैं तो हर चीज चेक होती है ना, एक सुई का भी पता चल जाता है।
मैडम वही तो मैं बता रहा हूँ कि मैं एक पर्स लेकर नहीं जा सकता हूँ, मैं फ़ोन लेकर नहीं जा सकता हूँ।
हाँ। हाँ।
वो लोग बम कैसे लेकर गए, वो लोग बारूद कैसे लेकर गए, आप इसका जवाब दीजिएगा।
हाँ। हाँ।
हाँ, वहीं पे जब मुसलमान उसमें से कोई एक होता तो अब तक मीडिया वाले क्या
हाँ, मीडिया वाले तो मुजरा कर रहे होते।
हाँ।
मैं वही तो पूछ रहा हूँ कि अगर कोई ईसाई हो, सिख, सिख भाई होता, सरदार भाई कोई बना के देता तो मुझे लगता है कि भारतीय मीडिया और आप लोग कहते हैं कि खालिस्तानी है, अगर कोई मुसलमान उपास बना कर देता तो आप लोग कहती है आतंकवादी है, अगर कोई Congress पार्टी का होता तो अब तक सबका निलंबन हो गया होता।
हाँ। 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 हाँ।
लेकिन प्रधानमंत्री Narendra Modi की अध्यक्षता में किसी का निलंबन नहीं होगा।
हाँ।
जो उनकी जो बहस के लिए बोल रहे थे ना इस मुद्दे पे तो उनको तो निलंबन
क्यों? क्योंकि भारतीय जनता पार्टी से। हाँ, उनको निलंबित कर दिया, नौ सांसद उसमें से Congress पार्टी के हैं।
हाँ। हाँ।
अब बताइए कि तमिलनाडु का एक सांसद था जो दिल्ली में क्या, संसद भवन में क्या, दिल्ली में भी नहीं था,
आई नहीं।
हाँ।
उसको भी निलंबित कर दिया गया।
हाँ।
मुझे लगता है कि प्रधानमंत्री Narendra Modi सबसे कायर प्रधानमंत्री अगर हुए हैं तो भारत के इतिहास में।
हम्म। छप्पन इंच की छाती वाले आप कायर कैसे कह सकते हैं?
मीडियम एक चीज़ बोलूँ, आपको बुरा तो नहीं लगेगा, आपका पेट और पीठ सिकुड़ गया है बिल्कुल, और आप प्रधानमंत्री Narendra Modi की छप्पन इंच की छाती नाप रही हैं, ये देश की पत्रकारिता पर थू है।
बोले। मोदी जी खुद कहते हैं ना कि छप्पन इंच की छाती है।
मोदी जी को तो हमने नहीं सुना भाई, लेकिन पत्रकार चौबीस घंटा बिलबिलाया करते हैं छप्पन इंच छप्पन इंच छप्पन इंच।
हाँ। अब मोदी जी तो ये भी कहते हैं ना फक्कड़ फकीर झोला उठा के चल दूंगा।
झोला उठा के ऐसे ही चले जाएंगे, बिल्कुल नहीं जाना चाहिए।
हाँ।
और मैं कह रहा हूँ कि वो क्या नाम है इनका, ज्योतिरादित्य सिंधिया, इनका लाइसेंस जब्त करिए जरा, क्योंकि एयर इंडिया तो आपका है, एयर इंडिया से ही जाएंगे ना मैडम, विदेश तो नहीं जाने देंगे।
हाँ। हाँ। हम्म।
एयर इंडिया तो टाटा का हो गया ना।
अरे टाटा पाटा किसी का नहीं, वो जब नहीं रहेगा एयर इंडिया तो क्या करेंगे, ज्योतिरादित्य सिंधिया मलिकवा तो वही है ना।
अब मोदी जी ने थोड़ी ना कहा कि विदेश जाएंगे। अब मोदी जी ने थोड़ी ना कहा कि विदेश जाएंगे।
हैं, थैला उठाकर जाएंगे कहाँ आप बता दीजिए,
मोदी जी ने थोड़ी। हाँ।
हिमालय जाएंगे।
आपके घर पे जाएंगे?
हिमालय जाएंगे, तपस्वी हैं।
तपस्या, हाँ बिल्कुल, जो सरकार निकम्मी है, जो रोजगार न दे पाए, उसे हम लोग चौबीस में ही भेज देंगे, जाके साधु बन जाओ आप।
ठीक है, धन्यवाद।